इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस इस एकन ह9R के बारे में इस कैमरे को मैं मोर दन फोर मन्त से यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे लगता है मुझे इसके सारे प्रोज और गौन्स पता है और एक और बात बता दे रहा हूँ जो पहली बार इस वीडियो को दूरू मुझसे कनेट हो रहा है तो मैं मोटो व्लॉक् व्लॉक्सिंग मैं हाडली 3-4 करी होंगे अपने चैनल पर आप जाके देख सकते हैं तो अगर वीडियो आपको पसंद आते हो व्लॉगिंग और मोटो व्लॉगिंग के तो आप मेरे चैनल को सब्स्राइब कर सकते हैं अब बात करते हैं इस कैमरे की मैं इसके प्रैक्टिकल रिव्यू नहीं करूँगा क्यों अपने एक्सपिरेंस के हिसाब से इसके बारे में बाते करूँगा तो गाइस यह है इकन H9R और सबसे पहले बात करें इसकी बिल्ड उक्वालिटी की तो बिल्ड उक्वालिटी 3500 रूपीज के कैमरे के हिसाब से काफी अच्छी है और मै अगर हम बात करें इसके कुछ सेंपल्स के बारे में तो इस वीडियो के इंड में आपको सेंपल्स मिल जाएंगे और एक और बात यह है कि अगर आप राइडिंग के वक्त इसके ओडियो के सेंपल देखना चाहते हैं जो कि इमोटो व्लॉगिंग के लिए काफी आओगा यह बटन पर एक वीडियो होगा तो आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं मेरी प्रीवियस राइड्स में जहां पर मैंने इस कैमरे को यूज़ करके मोटो व्लॉगिंग की है तो उसमें एक प्रॉब्लम आती है कि इसमें एक्स्टरनल माइक तो लगता नहीं ह यहां पर यह जो माइक्रोफोन है इसी से ओडियो रिकॉर्डिंग होती है और इसके साथ जो वाटरप्रूफ केसिंग आती है यह रही तो इससे ओडियो अंदर जाता नहीं है तो इसके लिए एक और इसको जो यह बैक डॉर है तो एक और बैक डॉर इसके साथ आता है जिस खास आयेगी नहीं अगर आपको सैंपल देखना है तो वो डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगा आप वहाँ से जाकर उन वीडियो को चेक आउट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि यह आपके लिए है या नहीं तो अब अगर इसकी फीचर्स की बात करें तो इस पर 4K recording होती है 25 fps पर बड़ जो 4K है वो true 4K नहीं है तो इस वज़े से जो हम 1080p से उपर recording नहीं करेंगे 1080p 60 fps और 1080p 30 fps और उसके अलावा 720p 120 fps का भी option है तो वो भी देखेंगे एक चीज़ तो मैं बताना है भूल गया इस camera के साथ accessories क्या क्या आती है तो इस camera के साथ almost सारी accessories आती है जे hook को छोड़ के जो j mount होता है उसको छोड़ के सारी accessories आती है waterproof casing के लिए waterproof वाला back door इसके लावा audio recording वाला back door भी आता है और इस camera की एक main highlight है ये जो remote है लिए एकन h9r camera में ये remote आता है जिससे आप जब camera on होगा तो ये बटन दबाने से आपका recording स्टार्ट हो जाएगी और इसको दबाने से recording बंद हो जाएगी और इससे एक photo click हो जाएगी तो camera में भी memory card नहीं पड़ा इस पज़े से ये respond नहीं कर रहा नहीं तो 10 meter के दूरी पे respond करता है इसको charge करन अब यह सेंपल है एक एच 9R से और जो recording हो रही है वो 1080p 60fps पे हो रही है और audio इसके इंटर्नल माइक्रोफोन से record हो रहा क्योंकि इसमें external microphone लगाने का कोई भी option नहीं है तो audio internal microphone से ही record हो सकता है और हो सकता है आपको wind noise आ रही हो क्योंकि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कितनी तेज हवा चल रही है और मौसम यहाँ पर फतेपुर में आज बहुत सुहावना है तो recording अब 1080p 30 fps पर हो रही है और audio still इसके internal microphone से ही record हो रहा है तो अब बात करते हैं conclusion कि कि आपको यह camera लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो honestly अगर बोलू अगर आपका बजट 3000 सूपर नहीं है तो आप यह camera consider कर सकते हैं otherwise अगर आप 6-7000 खर्च कर सकते हैं तो इस समय go noise company जो है काफी अच्छी company trusted है तो इस company ने एक नया camera launch किया go noise play vlog तो 7000 की केमत में इसमें external mic support भी मिलता और इस camera के साथ आपको mic भी मिलता है तो यह camera काफी अच्छा होगा अगर आपका budget 7000 तक है और अगर आपका budget 3000 है तो आप इसी camera को consider कर सकते हैं मैं दोनों camera के buy link नीचे देदूंगा description में आप वहाँ से जाके check out भी कर सकते हैं और buy करना हो तो वो buy भी कर सकते हैं इस video में बस इतना ही रहेगा अगर वीडियो आपको पसंद रहा हो तो वीडियो को like किजिए, share किजिए और channel को जरूर subscribe कर लिजिए झाल